कर्म है, योग गुरु है, योग हमारी साधना। सब जन मिलकर स्वस्थ रहें, यही हमारी कामना। आदर, अभिनंदन, आभार सभी श्रोताओं का स्वागत है Kumaon Vani नब्बे दशमलव चार मेगा हर्ट्ज पर अपन रेडियो अपन बात में। मैं आपका रेडियो दोस्त Deepanshu Kunwar आज हूँ एक खास मुलाकात में और हमारे साथ खास मुलाकात में हैं Kendriya Vidyalaya Lohaghat से योग गुरु Rajneesh Kumar Joshi जी। Rajneesh Kumar Joshi जी, आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है हमारे इस खास मुलाकात कार्यक्रम में।
धन्यवाद दीपांशु जी।
रजनीश जी, आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, योग की क्या उपयोगिता है हमारे समाज में, हमारे समुदाय में?
देखिए दीपांशु जी, योग अपने आप में एक बहुत व्यापक विषय है और गूढ़ भी है। जन सामान्य के लिए योग स्वस्थ रहना योग है और योग की बहुत सारी उपयोगिताएँ हैं। भगवत गीता में योग का वर्णन करते हुए कहा कि तपस्विभ्यो अधिको योगी, कर्मभिश्चा अधिको योगी, तस्माद् योगी भवार्जुन, कि तपस्वियों से श्रेष्ठ यह योग है। तपस्विभ्यो अधिको योगी, ज्ञानेभ्यो अपि मतो अधिकः, कर्मभिश्चा अधिको योगी, तस्माद् योगी भवार्जुन। अर्थात हे अर्जुन, कि इस जो कर्म में व्यक्ति हैं लीन, उनसे भी अधिक यह योग है। जो ज्ञानी लोग हैं उनसे भी अधिक यह योग है, और जो तपस्वी लोग हैं इनसे भी अधिक यह योग शास्त्र है। और योग क्या है? योग है स्वयं से अपने आप को जानना, अपने आप को जानना और उस परम शक्ति को जानना। स्वयं का उस परम शक्ति से मिलन जो है वह योग है। स्वस्थ रहने के लिए हम योग की उपयोगिता है और ईश्वर को जानने के लिए योग की उपयोगिता है। हमारे वर्तमान समाज में बहुत तरीके से योग को हम अपनाते हैं, चाहे वो हास्य योग हो, चाहे वो कर्म योग हो, ज्ञान योग हो, भक्ति योग हो, मंत्र योग हो, इस विविध प्रकार से योग का हमारे जीवन में अलग-अलग महत्व है।
हमने सुना योग के बारे में। उसके बाद जो मेरा दूसरा सवाल है आपके लिए कि हमारे गांवों में, घरों में महिलाएँ कार्य करती हैं और निरंतर कार्य करने के पश्चात भी क्या उन्हें योग की आवश्यकता हो सकती है, या जो कार्य कर रहे हैं क्या वो भी योग है?
देखिए दीपांशु जी, हमारी जो महिलाएँ हैं गाँव में या गाँव के लोग हैं वो बहुत परिश्रम करते हैं। अगर वो अपना परिश्रम सार्थक रूप में करते हैं तो वह भी एक तरीके का योग है, क्योंकि योग कर्मसु कौशलम, यानी कि कुशलतापूर्वक और कौशलतापूर्वक यदि कोई काम कर रहा है तो वह योग है। इसके साथ ही मैं ये भी कहूँगा कि अगर कोई स्वीपर है, वो झाड़ू लगाता है, लेकिन वो ईमानदारी से झाड़ू लगाता है, अपना काम ईमानदारी से करता है, तो वह भी एक तरीके का योग है।
अब बात करते हैं कि क्या उनको आसन और प्राणायाम करने की आवश्यकता है। तो प्रश्न ये उठता है या आंसर ये है इसका कि जब महिलाएँ अगर किसी बीमारियों से ग्रसित हैं, बहुत सारे रोग हो जाते हैं, तो उसके निवारण हेतु उन्हें जो है कुछ आसन करने चाहिए या प्राणायाम करने चाहिए। और अगर वो स्वयं को स्वस्थ महसूस करती हैं तो उन्हें कुछ प्राणायाम या ध्यान के द्वारा अपने आप को वो आ, सही कर सकते हैं। और जैसे कि वो कर्म में ऑलरेडी आपने बात की कि जो महिलाएँ हैं वो कर्म में निरत रहती हैं, अपना काम करते रहती हैं दिन भर, तो उन्हें कुछ पल ईश्वर से जुड़ने के लिए या उस परम शक्ति की आराधना के लिए, चाहे वो पूजा के रूप में हो, चाहे वो प्राणायाम के रूप में हो, यदि वो कर रहे हैं या उन्हें स्वस्थ रहने के लिए कुछ कर सकते हैं तो उन्हें अवश्य आसन या प्राणायाम करने चाहिए।
जी, आपके शब्दों में मैंने सुना योग क्या है और प्राणायाम और आसन, जो दो नए शब्द आए, क्या आसन और प्राणायाम भी योग हैं?
देखिए, आसन और प्राणायाम को योग कहना निरर्थक है। जिस प्रकार हमारे शरीर की अगर हाथ है उसकी अंगुली को हम शरीर कहें तो ये कुछ अर्थहीन लगता है। आसन और प्राणायाम योग के अंग हैं, वो भी अष्टांग योग के अंग हैं। अष्टांग योग का तीसरा अंग है आसन और चौथा अंग है प्राणायाम। आसन और प्राणायाम करने से हम स्वस्थ तो रह सकते हैं, हम बीमारियों से मुक्त रह सकते हैं, रोग मुक्त रह सकते हैं, किंतु इसको योग कहना जो है वो निरर्थक है। हाँ, इसे हम योग अभ्यास यानी योगाभ्यास कह सकते हैं। तो योगाभ्यास करने से हम स्वस्थ रह सकते हैं, मानसिक रूप से स्वस्थ रह सकते हैं, शारीरिक रूप से स्वस्थ रह सकते हैं, इसलिए हमें योगाभ्यास करना चाहिए। योग और प्राणायाम को हम एक साथ नहीं मिला सकते, आसन और प्राणायाम उसके अंग हैं।
जी, इसी के साथ मैं आपसे एक सवाल और पूछना चाहूँगा कि अगर हमारा कोई युवा अगर हमारा कोई युवा योग के क्षेत्र में अपना भविष्य देखता है तो उसे क्या क्या प्रयास करने चाहिए?
देखिए, मैं तो युवाओं से यही कहूँगा कि आजकल बहुत सारे डिप्लोमा कोर्स हैं, सर्टिफिकेट कोर्स हैं। अगर वह योग के भविष्य में पढ़ना, पढ़ाना या काम करना चाहता है तो ग्रेजुएशन के बाद जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है वो कर सकता है योग से, या एमए योग से कर सकता है। अब तो बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं जो कि योग में स्नातक कोर्स और परास्नातक कोर्स भी चलाते हैं, चाहे वो विज्ञान वर्ग से हों या कला वर्ग से हों, इस पर बहुत सारे कोर्स वो करते हैं। अगर वो एमए यानी कि स्नातक परास्नातक जो है वो करता है, उसके बाद उसके पास पीएचडी यानी नेट के ऑप्शन रहते हैं, पीएचडी करके वो विश्वविद्यालयों में योग शिक्षक के रूप में आ सकता है।
जी, और मैं अगला सवाल थोड़ा आपकी निजी ज़िंदगी से जानना चाहूँगा कि आपके जीवन में शिक्षा जो रही वो कहाँ तक रही, आपने कहाँ तक शिक्षा प्राप्त की?
देखिए, मैंने इंटर साइंस से किया, फिर ग्रेजुएशन भी मेरा साइंस से है, मेरे फिजिक्स, मैथ्स और कंप्यूटर साइंस मेरे सब्जेक्ट रहे। फिर अनायास ही मेरा विज्ञान में मन लगता नहीं था, मैं साइंस को ये सोचता था कि कैसे जनहित के लिए इसका प्रयोग कैसे होता है, ये मेरे समझ से बाहर था। तो मैं जब पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन के लिए सोच रहा था तो मेरी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जो योग विभाग में उस समय विभागाध्यक्ष हैं, डॉक्टर नवीन चंद भट्ट जी। तो उनको व्यक्तित्व से मैं प्रभावित हो गया और मैंने डिप्लोमा में एडमिशन लिया और उनके संपर्क में आते आते मुझे योग के फील्ड में विभिन्न अनुभूतियाँ हुई, मैं मानसिक रूप से स्वस्थ रहने लगा और आज मैं उन्हीं की पाथेय में या उन्हीं की अनुकंपा से मैं आज Kendriya Vidyalaya Lohaghat में योग प्रशिक्षक हूँ।
जी, थोड़ा कन्फ्यूजन सा क्रिएट हो गया है मेरे मन में कि पहले आपने साइंस की पढ़ाई की, उसके बाद एकदम से योग में स्विप करना आपके लिए परिवर्तन कैसा रहा?
देखिए, जब तक मैं विज्ञान वर्ग में था, मैं एक साधारण सा विद्यार्थी था। मुझे कम समझ में आता था, मेरी पढ़ाई हिंदी माध्यम से हुई, फिर मैं अंग्रेजी माध्यम से मैंने ग्रेजुएशन किया। तो इस दौरान थोड़ा सा उलझने रही, मानसिक तनाव रहा कि अब क्या करना, क्योंकि अंग्रेजी और साइंस जो है मेरे दिमाग से थोड़ा कम कम समझ में आती थी मुझे। और विज्ञान तो ऐसा मैं ही सोचता था कि जो हम फॉर्मूले पढ़ रहे हैं, जो हम फिजिक्स की इतनी थ्योरियाँ पढ़ रहे हैं, आम जीवन को कैसे प्रभावित कर सकता है। तो ये विचार मुझे बार बार कुरेदता रहता था। तो अचानक से मैंने जब ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो मैं पोस्ट ग्रेजुएशन के समय मेरे को ये मैंने बताया कि जैसी मेरी मुलाकात डॉक्टर नवीन चंद भट्ट जी से हुई, जो विभागाध्यक्ष हैं योग शिक्षा विभाग कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल में, तो उनके व्यक्तित्व से प्रभावित होकर मैंने सोचा कि इस तरीके से हर आम इंसान तक हम पहुंच सकते हैं, आम इंसान तक इस योग जैसी पुण्य और जो वैदिक परंपरा है इसको हम पहुंचा सकते हैं। इसलिए मैंने फिर योग में एडमिशन लिया और इससे मुझे ये लगा कि हाँ, मैंने अब बहुत कुछ पा लिया है, ये मेरे ज़िंदगी का लक्ष्य है अब योग।
जी, ऐसा कोई योग आपके ध्यान में है, संज्ञान में है, जो युवाओं को नशे से दूर कर सकता है?
देखिए, नशा मुक्ति के लिए बहुत सारे योग आसन हैं, परंतु मैं ये कहूँगा कि ओम, जो एक ओम नाम है, इस सृष्टि का सर्वोत्तम नाम है। जिसने इस नाम को जान लिया और इसको पहचान लिया, वो स्वयमेव अपने आप में एक यूनिक बन जाता है। और ओम से, ये ओम ऐसा है, इसे कभी भी बोला जा सकता है। ये नहीं कि खाना खाने के बाद ही बोलो या खाना खाने से पहले बोलो, इसके लिए कोई परंपरा नहीं है। हाँ, ओम का एक स्पष्ट उच्चारण है, जैसे आप लंबी गहरी सांस लीजिए और ओ आपने देखा जब मौ का उच्चारण हो रहा था वाइब्रेशन उत्पन्न होती है। कंपन जो है ये हमारे थायराइड के लिए ज़रूरी होता है। ये हमारे पूरे शरीर को, एक केवल ओम उच्चारण पूरे शरीर के लगभग 80% बीमारियों को दूर कर देता है। तो नशा मुक्ति क्या है, वो दिमाग से आपकी जो मानसिकता है उसको अगर वो मजबूत कर देगा, आपके मानसिक रूप से मजबूत कर देगा, नहीं मुझे नहीं लेना ये चीज़, ये मेरे लिए सही नहीं है, मैं वास्तविक सत्य को जानने लगा हूँ, तो अपने आप छूट जाएगा। और फिर बहुत सारे आसन हैं जो नशा से आपको मुक्ति कर सकते हैं, आपको योग आसन करने पड़ेंगे, आपको प्राणायाम करना पड़ेगा और बहुत सारे संसाधन हैं। लेकिन सामान्यतः अगर जिसने ओम शब्द का उच्चारण कोई कुछ नहीं कर सकता, वो ओम नाम से ही भवसागर तर सकता है।
हाँ, साथ ही ऐसा कोई योग जो आप हमारे श्रोताओं तक जो है आवाज़ के माध्यम से पहुंचा सकते हैं?
देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि सुबह शाम ओम का उच्चारण कीजिए और भ्रामरी प्राणायाम कीजिए। भ्रामरी प्राणायाम में केवल मौ की ध्वनि का उच्चारण होता है। सांस लेकर आँख, नाक और कान को बंद करके आप इस तरीके का उच्चारण कर सकते हैं। इन तरीके के प्राणायाम से देखिए आसन वगैरह तो यह है कि आपको देखकर जब आपके सामने कोई प्रदर्शित करे तब आप उसे ज़्यादा अच्छी से सीख सकते हैं, लेकिन ये प्राणायाम जो हैं ये स्वयं के लिए हैं, ये आपको शारीरिक के साथ साथ मानसिक रूप से भी मजबूत बनाते हैं। और एक स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। आपको मन से, शरीर से, वाणी से और इस पूरे समाज से आपको एक यूनिकता अगर लेनी है तो ओम नाम मेरे हिसाब से बहुत बेस्ट है।
जी, ऐसा कोई योग जिसे हम कम समय में कर सकें। आपने देखा होगा कि आज की जो जनरेशन है वो भागदौड़ में व्यस्त है और उन्हें Yoga करने का टाइम बहुत कम हो पाता है। कोई ऐसा योग आपके संज्ञान में?
देखिए दीपांशु जी, मैंने आपको ओम उच्चारण बताया, लेकिन ओम उच्चारण के अलावा भी अगर आप करना चाहें, क्योंकि मैं ये चीज़ मैं भी देखता हूँ और मानता हूँ कि आजकल आजीविका के लिए लोग दिन प्रतिदिन रात दिन भटकते रहते हैं, तो ऐसा उनके पास समय कम है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर आपको बहुत कम समय में आप शरीर स्वस्थ भी रखना है, योगासन करने, तो सूर्य नमस्कार एक अपने आप में आसन और प्राणायाम दोनों हैं। सूर्य नमस्कार के जो बारह स्टेप हैं, जो बारह स्थितियाँ हैं, अगर आप उन्हें कर लें तो आप आसन, प्राणायाम इन सबसे ऊपर आ जाते हैं। ये दोनों का समाहित है। और सूर्य नमस्कार, अब सवाल ये उठता है कि सूर्य नमस्कार है भाई, ये तो सूर्य को नमस्कार हमारे धर्म में है, हिंदू धर्म में है, परंतु मैं ये कहूँगा कि जो धर्म है वो सार्वत्रिक होता है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन सबसे परे जो है योग अपना एक अपने आप में एक सार्वभौमिक धर्म है, अब सार्वभौमिक सत्य है। तो आप इसके आसनों को कर लें। अगर आपको ज़्यादा दिक्कत होती है, अगर आप सोचते हैं कि नहीं जी हम सूर्य को नमस्कार नहीं कर सकते, लेकिन आसन करने में क्या दिक्कत है, आप वो आसन कर लीजिए, आप उनके मंत्रों का उच्चारण नहीं कीजिए अगर आपको दिक्कत है, लेकिन हर मंत्र अपने आप में ज़रूरी होता है, हर शब्द मंत्रों की तरह कार्य करता है सूर्य नमस्कार का। केवल एकमात्र सूर्य नमस्कार करने से ही इंसान के शरीर में सूर्य जैसी जो तेज है, जो ऊर्जा है, वो उत्पन्न होने लग जाती है। सूर्य नमस्कार का एक छोटी सी लाइन है कि आदित्यस्य नमस्कारान ये कुर्वन्ति दिने दिने आयुर्प्रज्ञा बलम वीर्यम तेजा शांत च जायते। अर्थात जो आदित्य यानी सूर्य को दिन प्रतिदिन या रोज नमस्कार करने से या वो आसन करने से आपकी आयु, प्रज्ञा, बल, वीर्य, ये तीन चार चीज़ें जो हैं ये अपने आप बढ़ने लगती हैं और शरीर स्वस्थ होने लगता है। तो मैं युवाओं से यही कहूँगा कि कम समय में यदि आपको सर्वोत्तम वो करना है तो आप सूर्य नमस्कार कीजिए।
जी, हमारे श्रोताओं को आज की यह खास मुलाकात पसंद आई होगी। मैं आशा करता हूँ तथा धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ योग गुरु Rajneesh Joshi जी का।
धन्यवाद दीपांशु जी, मैं आपका जो चैनल है Kumaon Vani, इसका भी धन्यवाद अदा करता हूँ कि आपने मेरी आवाज़ युवाओं तक पहुँचाई। धन्यवाद।
जी श्रोताओं, सुनते रहिए नब्बे दशमलव चार मेगा हर्ट्ज पर Kumaon Vani अपन रेडियो अपन बात, और मिलते हैं एक नई मुलाकात के साथ। धन्यवाद।